Cosmic Byte Equinox Kronos wireless gaming headphones. तो भाई अभी न्यूट्रिनो का रिव्यू बनाया था जो हमारा 4500 का वायर्ड gaming हेडसेट था विद Dolby Atmos सपोर्ट। ये हमारा वायरलेस वेरिएंट है और उसी के कमेंट सेक्शन में वो लोग बोल रहे थे क्रोनोस क्रोनोस, तो थोड़ा आने में टाइम लग गया, मतलब थोड़ा सा एडजस्ट कर लिया करो। आज आपको दिखाएंगे। ये हमारा 6500 का हेडसेट है जो मतलब इसका लॉन्च प्राइस है, वैसे ऑल टाइम प्राइस 7000 से 7500 रहने वाला है। एंड सीरियसली ये भाई तगड़ा हेडसेट है, मतलब स्पॉइलर पहले दे दूं, अगर आप वायरलेस हेडसेट ढूंढ रहे हो अपने एंड्रॉइड, pc, playstation, मतलब किसी के लिए भी, ये मैं पहले ही बोल देता हूं कंक्लूजन, बाय कर लो। अच्छा रिव्यू देखना है क्या, अभी डब्बा खोल लेते हैं। तो कुछ ऐसा पीला काला बॉक्स आ जाएगा जैसा cosmic byte का आता है। यहाँ पे हमारा निकलेगा टिफिन बॉक्स बढ़िया वाला एकदम, बाकी और बॉक्स के अंदर कुछ नहीं है। तो हेडफोन अपना घर रखो, स्कूल कॉलेज जाते हो खाना पैक करके लेके जाओ, देखना कितना बढ़िया लग रहा है। एंड uh, इसके अंदर से निकल जाता है हमारा मेनली हेडफोन, और उसके बाद यहाँ पे एक थैली निकल जाएगी, थैली के अंदर एक निकल जाती है पुस्तक। और एक चीज मैं आपको बताऊं, यहाँ ना cosmic byte ने यूजर मैनुअल की क्वालिटी मतलब तगड़ी कर दी है। अब पता नहीं प्रीमियम प्रोडक्ट्स के लिए करी है सबके लिए, बट काफी बढ़िया लग रही है यूजर मैनुअल ना। और यहाँ पे हमारे को एक type A to type C cable मिल जाएगी ब्रेडेड वाली, एक यहाँ पे three point five M M jack वाली ऑक्स केबल मिल जाएगी, एक ये हमारी डोंगल, और एक विंडमफ निकल जाएगा हमारे माइक्रोफोन के लिए। तो सबसे पहले शुरुआत कर लेते हैं बिल्ड एंड डिजाइन। यहाँ पे मिल जाता है हमारे को ब्लैक और ऑरेंज के कॉम्बिनेशन में, और जो न्यूट्रिनो था उसका भी कॉम्बिनेशन ऐसा था। ये जो डिजाइन लैंग्वेज इन्होंने यूज करी है ना, ये काफी मिनिमलिस्टिक भी है और प्रीमियम भी फील देती है, क्योंकि ये वाला जो पोर्शन है हमारे को मेटल का मिल जाता है, यहाँ भी मेटल की मैश मिल जाती है। ये वाला बीच का पोर्शन प्लास्टिक का है, बट प्लास्टिक की क्वालिटी डेफिनेटली बहुत बढ़िया है। और ऊपर यहाँ पे cosmic byte की ब्रांडिंग है, और यहाँ पे मिलता है बहुत सॉफ्ट कुशन हेडरेस्ट वाला। एंड जो भाई इसके ईयर कुशन है ना, सीरियसली मैं ईमानदार से बता रहा हूं, आज तक इतने सॉफ्ट कुशन नहीं देखे मैंने। मैंने दुनिया भर के हेडसेट रिव्यू करे हैं और बहुत सारे ब्रांड्स के करे हैं, इतने सॉफ्ट कुशन अभी तक के किसी ब्रांड के नहीं देखे मैंने। और यहाँ पे कुछ इस तरीके से एडजस्टेबल आपको मिल जाएंगे आपके हेडफोन्स। और भाई साहब बैंडेड देख रहे हो ना आप, चोट लगी हुई है तब भी रिव्यू बनाना, ठीक है, प्यार करते हैं हम तुमसे, <laughs> व्यूज भी तो चाहिए। और यहाँ पे हमारे को टाइप सी इनपुट मिल जाएगा फॉर चार्जिंग, और यहाँ पे हमारा इंडिकेशन है बैटरी वगैरह का। यहाँ पे एक माइक्रोफोन मिल जाएगा जो ऐसे करके निकल जाता है और ऐसे अंदर चला जाता है। यहाँ पे ऑक्स इनपुट मिल जाएगा ऑक्स के थ्रू चलाने के लिए। ये हमारा मेन ऑन ऑफ का बटन है, यहाँ पे माइक ऑन ऑफ का बटन है, और एक हमारा वॉल्यूम का व्हील मिल जाता है यहाँ पे। और जब डिजाइन की बातचीत चल रही है तो लाइट का भी बता दूं, तो इसके अंदर भी इन्होंने सिंगल लाइट यूज करी है, वो ही ऑरेंज कलर की कह लो या येलो कलर की कह लो। एंड इसके बटन के थ्रू हम लाइट ऑन ऑफ कर सकते हैं, इफेक्ट कोई नहीं है। तो काफी मिनिमलिस्टिक अप्रोच है। और न्यूट्रिनो की वीडियो के कॉमेंट सेक्शन से मुझे पता लगा कि नहीं यार, rgb के पीछे लोग इतने ज्यादा पागल नहीं है जितने एक मिनिमलिस्टिक लुक के पीछे हैं। एंड मैं भी थोड़ा सा शिफ्ट हो रहा हूँ <laughs> rgb वाला थोड़ा मतलब ऐसे बुरा मत मानना, सब पसंद है हमारे को, जो तुम्हें पसंद हो हमें पसंद। एंड अब इतना महंगा हेडसेट है, कंपैटिबिलिटी का भाई तगड़ा सीन है। इसके अंदर आप 3.5 mm जैक के थ्रू आप कनेक्ट कर सकते हो, जो इसकी केबल है उसको आप फोन से कनेक्ट करो या फिर किसी भी जगह वो डायरेक्टली चल जाएगा।
एंड 3.5 mm जैक के थ्रू आपको चार्ज ना भी हो हेडसेट हेडसेट आपका ऑफ हो जाता है एंड वो ऑफ पे ही चलता है, तो बैटरी का कोई रोल नहीं है उसके अंदर। देन जो इसकी type A to type C cable आई है वो कनेक्शन के लिए नहीं है, ये सिर्फ वायरलेसली वर्क करता है या फिर 3.5 mm जैक से वर्क करता है। आपका टाइप सी केबल से सिर्फ और सिर्फ चार्ज होगा। एंड मेनली इसके साथ आती है डोंगल। ये डोंगल हमारी टाइप ए वाली भी है आगे से और यहाँ से टाइप सी वाली भी है। टाइप सी के थ्रू हम एंड्रॉइड फोन में चला ले या टाइप सी डायरेक्टली लैपटॉप में लगानी हो, pc में लगाना हो तो सारे प्लेटफॉर्म्स पे चल जाएगा। और यूएसबी टाइप ए है तो pc पे भी चल जाता है उसके थ्रू। एंड ओटीजी के थ्रू अगर माइक्रो यूएसबी वाले फोन में चलाना हो उसमें भी चल जाएगा। एंड playstation 5 एंड playstation 4 पे भी चल जाएगा। अब तुम्हारे मन में डाउट आ रहा होगा xbox का क्या सीन है। xbox सर्टिफाइड हेडफोन नहीं है ये। xbox पे आप उसके कंट्रोलर के थ्रू चला सकते हो थ्रू 3.5 mm जैक। और ps5 की बात कर रहा था, ps5 पे इस हेडफोन के साथ आपको 3D audio का भी सपोर्ट मिल जाएगा। एंड ये वाला जो हमारा हेडफोन है ये सिर्फ और सिर्फ डोंगल के थ्रू चलता है, कोई ब्लूटूथ कनेक्शन नहीं है इसके अंदर। और एक सबसे बढ़िया चीज, इसका जो यहाँ पे बटन है ऑन ऑफ वाला, इसको अगर हम सिंगल टैप करते हैं तो तीन इनबिल्ट मोड्स मिलते हैं इसके अंदर, एक मूवी, एक म्यूजिक और एक gaming मोड। उसके अंदर मैं ट्राई कर रहा था, जो gaming मोड है उसके अंदर हमारी चीजें थोड़ी ट्रेबल है वो क्रिस्प हो जाती है। मूवी मोड के अंदर भाई बेस तगड़ी हो जाती है एंड म्यूजिक मोड के अंदर थोड़ा बैलेंस एक्सपीरियंस रहता है। ओवरऑल जो आपका एक्सपीरियंस है इन मोड से बढ़िया होता है डिफरेंट डिफरेंट सिनेरियो में। और भाई ये हेडफोन महंगा होने का एक और रीजन, जो ये डोंगल है ना, ये 5.8 गीगाहर्ट्ज चैनल को सपोर्ट करती है। यूजुअली आपको 2.4 गीगाहर्ट्ज वाली डोंगल मिलती है जिसके अंदर लेटेंसी 40 टू 50 मिलीसेकंड की होती है। इस हेडफोन के साथ आपको 20 मिलीसेकंड लेटेंसी मिलती है। मैंने वैसे एक लेटेंसी टेस्ट भी किया, आप एक बार वो देखो। और यहाँ पे अगर म्यूजिक एक्सपीरियंस की बात करते हैं तो बेस मैं कहूंगा अच्छा है, इसके अंदर तगड़ा आउटपुट मिलता है यहाँ पे, और ट्रेबल भी क्रिस्प है एंड ओवरऑल लाउडनेस भी बढ़िया है क्योंकि 50 mm के ड्राइवर्स इसके अंदर मिलते हैं। ओवरऑल जो साउंड एक्सपीरियंस है वो बढ़िया है, जिस प्राइस पॉइंट पे आता है मतलब मेरे को कोई कमी नहीं लगी साउंड को लेके। और हाँ, बेस को थोड़ा और स्पेसिफिकली बताऊं तो बहुत ज्यादा बूम बाम वाला बेस नहीं है, बहुत ज्यादा ऐसे स्मूथ भी नहीं है, थोड़ा सा मतलब स्मूथ और बूम बाम से बीच वाला है, समझ गए ना, मतलब अब इतना ही बता सकता हूँ।
एंड ये इसका माइक टेस्ट है, कुछ ऐसी माइक की क्वालिटी आपको मिलेगी जब आप gaming कर रहे होगे अपने दोस्तों के साथ। एंड वायरलेस एक्सपीरियंस, और वायरलेस के हिसाब से जज करना क्योंकि वायर्ड हेडफोन में ज्यादा अच्छी क्वालिटी होती है माइक की, एंड वायरलेस हेडफोन के साथ साथ अच्छी माइक की क्वालिटी भी देना वो बहुत मैटर करता है। तो कुछ ऐसी माइक की क्वालिटी आपको मिलेगी।
अब ये हमारा वायरलेस हेडसेट है तो बैटरी बैकअप को लेकर आपके दिमाग में आ रहा होगा, इसके अंदर कुछ इतने बैटरी बैकअप मिल जाएंगे जो कि आपके सामने स्क्रीन पे आ रहा होगा। अलग अलग सिचुएशन के हिसाब से अलग अलग बैटरी बैकअप है। तो भाई बैटरी बैकअप जो मेंशन किए हैं वो बहुत तगड़े हैं एक gaming हेडसेट के हिसाब से, और एक घंटा दो घंटा कम कर लेना क्योंकि ब्रांड जो स्पेसिफाई करता है उसे थोड़ा ऊपर नीचे हो जाता है। एंड यस, अब आती है मेन चीज, इसके अंदर हमारे को Dolby Atmos का सपोर्ट मिलता है। डॉल्बी एक्सेस की एप्लीकेशन मिल जाएगी माइक्रोसॉफ्ट स्टोर से, वो आप डाउनलोड कर लेना, और विंडोज की साउंड सेटिंग में जाके Dolby Atmos फॉर हेडफोन्स इस स्पेसिफिक हेडफोन के लिए सेलेक्ट करना, उसके बाद आपका एक्सपीरियंस चेंज होगा। एंड Dolby Atmos करने के बाद भाई फील तो आ जाती है, जो डिटेलिंग ऐड होती है ना, चाहे गानों को लेके हो चाहे gaming को लेके हो, मजा आता है। और डिफरेंट मोड्स मिल जाते हैं इसकी एप्लीकेशन के अंदर, मूवी, म्यूजिक वगैरह जो हम चेंज कर सकते हैं। एंड इतने पैसे भर रहे हो तो एक सॉफ्टवेयर नहीं, दो दो, एक इसका अपना सॉफ्टवेयर भी है Cosmic Byte Kronos का। ये वाला सॉफ्टवेयर वैसा ही बेसिक है जैसा न्यूट्रिनो का था। इसके अंदर हमारे को 7.1 Surround Sound मिल जाता है पहले पेज पे, डिफरेंट डिफरेंट इक्वलाइजर मोड्स हैं। उसके बाद स्टीरियो साउंड मिल जाता है म्यूजिक के लिए, इसके अंदर भी अलग अलग मोड्स हैं। और माइक में ईएनसी ऑन ऑफ यहाँ पे आप कर सकते हो। काफी सिंपलिस्टिक सा सॉफ्टवेयर है। एंड जो Cosmic Byte ऑप्टिमाइज इन्होंने इसके अंदर दे रखा है ना, ये सबसे बढ़िया आउटपुट देता है जो मेरे को पर्सनली फील हुआ। एंड यस, एक प्रो टिप, अगर आप cosmic byte का अपना सॉफ्टवेयर चला रहे हो तो Dolby Atmos को ऑफ कर देना विंडोज की साउंड सेटिंग में जाके। और अगर आप Dolby Atmos यूज कर रहे हो तो मैं कहूंगा cosmic byte का सॉफ्टवेयर यूज ना करना, क्योंकि उससे थोड़ा सा ना साउंड का एक्सपीरियंस बदल जाता है कि दोनों ऐसा लगता है दो दो इफेक्ट लग गए इसके अंदर, तो ध्यान रखना इस चीज का। एंड अब आखिरी में बात करते हैं gaming एक्सपीरियंस की कि मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा। मैंने pc के ऊपर ई स्पोर्ट्स खेल के देखा, वॉरजोन, बढ़िया एक्सपीरियंस, क्योंकि वॉरजोन में हमारा Dolby Atmos का भी सपोर्ट है और Dolby Atmos के थ्रू जो डिटेलिंग मिलती है, जो हमारे को एक एक चीज की पोजिशनिंग मिलती है, वो बहुत ही जबरदस्त रहती है। एंड यहाँ पे मैं कहूंगा ओवरऑल जो gaming का एक्सपीरियंस रहेगा आपका ई स्पोर्ट्स के मामले में, क्योंकि 20 मिली सेकंड की low latency है ना, तो भाई कोई चक्कर ही नहीं है ना लेटेंसी वगैरह का, बढ़िया एक्सपीरियंस रहने वाला आपका। देन मैंने इसको स्मार्टफोन पे भी यूज करके देखा थ्रू टाइप सी जो लगा के, उसके अंदर मेरे को थोड़ा सा फील हुआ कि हाँ जो आउटपुट है वो कम है as compare to PC. PC पे आउटपुट ज्यादा बढ़िया मिल रहा था, फोन पे थोड़ा कम था। और अगर हम three point five M M jack के थ्रू चलाते हैं फोन पे ही, तो उसमें आउटपुट ठीक मिल जाता है। तो ये थोड़ा सा डिफरेंस है जो मैंने आपको बता दिया। एंड बात आती है कंसोल की, मैंने ps5 पे यूज करके देखा, डेफिनेटली थ्री डी ऑडियो के साथ जो gaming एक्सपीरियंस मिला ps5 के गेम्स पे बहुत ही बढ़िया। एंड उसके अंदर मेरे को साउंड की कोई ऐसी कमी नहीं लगी, pc का और ps5 का साउंड एक्सपीरियंस बढ़िया रहा। एंड कंक्लूजन जो पहले ही बता दिया था, अगर आपका 6500 टू 7000 का बजट है तो ये हेडफोन आप डेफिनेटली बाय कर सकते हो, वायरलेस हेडफोन। और 3-4 घंटे gaming करने के बाद भी भाई जो इसका कंफर्ट है वो बहुत सही है। कंफर्ट के मामले में मेरे को कोई दिक्कत नहीं हुई। बोला है ना क्वेश्चन एकदम। और अगर मैं इसको कंपेयर करूं सोनी वाले हेडसेट से, जो मैंने सोनी का ऑफिशियल हेडसेट नहीं रिव्यू किया था भाई, उससे बेटर इसका कंफर्ट है, उससे बेटर इसकी साउंड है। तो वायरलेस के मामले में मैं कहूंगा आप इसके लिए जा सकते हो। मैंने वही रिव्यू किया था तो उसके साथ हल्का सा कंपैरिजन कर दिया, साउंड क्वालिटी भी बेटर है ओवरऑल। तो कंक्लूजन यही है, अगर आपका बजट है 65 टू 7500 जो उसका ऑल टाइम प्राइस रहेगा, देख लेना जो भी बेस्ट प्राइस आपको मिल जाए, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, तो आप इस हेडफोन के लिए जा सकते हो। वायरलेस अगर आप हेडफोन ढूंढ रहे हो, प्रीमियम सेगमेंट है, Dolby Atmos सपोर्ट। तो बस यही था आज की वीडियो में। पसंद आई वीडियो, पसंद आया हेडफोन, क्या अच्छा क्या बुरा, इसका कोई ऑल्टरनेटिव कुछ आपको अगर लगता है कि हाँ ये इसका ऑल्टरनेटिव है या रिव्यू चाहते हो चैनल पे, मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना। अगर बाय करना हो लिंक है डिस्क्रिप्शन में, कूपन कोड मिल जाएगा मेरा, इनकी Official Website में 5% का डिस्काउंट है, वहां से बाय करोगे तो भाई वाली बातचीत। तो बस पसंद आई वीडियो तो लाइक मारो, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट यार जो करना करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, अब तक के लिए बाय।